नमस्कार, VKBNews के सुबह के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज के हेडलाइंस पर।
अंबाझरी उद्यान को आनंद सागर की तरह विकसित करने का सपना नहीं हो सका पूरा। मोक्षधाम चौक के पास प्राचीन वास्तु की अनदेखी, भिखारियों ने जमाया अवैध कब्जा, नशेड़ियों का बना हुआ है अड्डा। और महानगर पालिका की नंदग्राम योजना कागजों में सिमट कर रह गई।
और अब खबरें विस्तार से।
सिटी को स्मार्ट बनाने के साथ ही क्लीन सिटी बनाने की योजना पर कार्य किया जा रहा है, लेकिन दूसरी ओर शहर के भीतर मवेशी पालक सड़कों को तबेला बनाकर अपनी मनमानी कर रहे हैं। शहर में ग्यारह सौ से अधिक पशुपालक हैं जो गाय भैंस पाल रहे हैं। उनमें से करीब साठ फीसदी ने सड़कों, सार्वजनिक मैदानों, गलियों पर कब्जा जमाया हुआ है। इन लोगों ने सड़कों के किनारे गाय भैंस बांधने के खूंटे गाड़ रखे हैं और वहीं मवेशी के चारा पानी की टंकी तक लगा दी है। सीतामढ़ी में महाबैंक चौक समीप नीडोज बार के सामने नाग नदी के किनारे वाली सड़क पर वर्षों से सड़क को तबेला बनाकर रखा गया है। इस मार्ग पर दोपहिया वाहनों की भारी भीड़ रहती है। सड़क पर बंधे मवेशी रास्ता जाम कर रहे हैं। इतना ही नहीं, मवेशियों द्वारा गंदगी भी की जा रही है। केवल यही नहीं, पश्चिम नागपुर में तो गोकुलपेठ बाजार इलाके में एक गली को तबेला बनाकर रखा गया है। यहाँ एक पशुपालक पचास साठ गाय बांधता है और नागरिकों को इस गली का उपयोग ही बंद करने को मजबूर होना पड़ा है। पूरी दादागिरी से इस सरकारी गली पर तबेला संचालक ने अतिक्रमण कर रखा है। ऐसा ही नज़ारा फुटाला लेक से कैंपस चौक की ओर से जाने वाले रास्ते पर नजर आता है, जहां भैंस व गाय पालने वालों ने सड़कों व गलियों पर डेरा जमा रखा है। ये तो सिर्फ कुछ उदाहरण है। महानगर पालिका के पशु विभाग के अनुसार शहर में ग्यारह सौ से अधिक पशुपालकों के तबेले हैं। अधिकांश के पास पशु पालने के लिए उपयुक्त जगह नहीं है। उन्होंने सड़कों व गलियों पर ही कब्जा जमाया है। कुछ वर्ष पूर्व महानगर पालिका ने सभी शहर के तबेलों को शहर सीमा से बाहर स्थानांतरित करने के लिए नंदग्राम योजना का प्रस्ताव तैयार किया था, जिसके तहत सभी मवेशी पालकों को शहर के बाहर एक ही जगह पर शिफ्ट किया जाना था, लेकिन आज तक उसका कुछ नहीं हुआ। योजना तो ठप ही पड़ गई, लेकिन शहर में जो मवेशी पालक सड़कों पर, गलियों पर और सार्वजनिक जगहों पर कब्जा कर अपना धंधा जमाए बैठे हैं, ऐसों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है। यह आश्चर्य की बात है। महानगर पालिका के पशु चिकित्सा विभाग के अधिकारी ने बताया कि नंदग्राम योजना कुछ तकनीकी कारणों के कारण लेट हुई है। पहले जो प्रस्ताव तैयार किया गया था उसके तहत मवेशी पालकों को जमीन पर निर्माण कार्य करके दिया जाना चाहिए था, लेकिन वह महंगा पड़ रहा है। पालकों को देने के बाद उनसे वार्षिक किराया भी लिया जाना था। कुछ तकनीकी कारणों से अब नंदग्राम की नई डिजाइन के साथ प्रस्ताव तैयार करने की जानकारी उन्होंने दी, लेकिन अब तक कोई हलचल होती नहीं दिख रही है। शहर अपने ऐतिहासिक स्थलों को सहेजने में नाकाम साबित हो रहा है। मोक्षधाम चौक के समीप ऐतिहासिक हेरिटेज छतरी प्रशासकीय लापरवाही के चलते सार्वजनिक उपयोग से बर्बाद हो रही है। इस लापरवाही के कारण पिछले कुछ वर्षों से भिखारियों ने इस पर अवैध रूप से कब्जा जमा लिया है। वहीं पिछले कुछ महीनों से नशेड़ियों का अड्डा बन गया है। इस छतरी में शराबी शराब पीते बैठते हैं। नागपुर शहर में ऐतिहासिक धरोहर को बरकरार रखने और उनकी देखरेख करने के लिए पुरातत्व विभाग कार्यरत है। बावजूद इसके हेरिटेज छतरी का संरक्षण करने की बजाय अधिकारी कुंभकर्णी नींद में है। इस छतरी पर कुछ लोगों ने कब्जा जमा रखा है। यहाँ गीले कपड़े सुखाए जाते हैं। रात में कुछ आवारा तत्वों का अड्डा बन जाता है। समीप ही चाय की टपरी है, जहाँ पुलिस वाले भी चाय पीते नजर आते हैं, लेकिन उनकी नज़र भी शायद ही नहीं पड़ती। हालात यह है कि जिस शराबी को शराब पीने की जगह नहीं मिलती है, वह शराब की बोतल और गिलास लेकर इसी छतरी में पहुंच जाता है। भीतर घुसकर बैठने से बाहर कुछ नजर नहीं आता। यहाँ दारू की खाली बोतलें पड़ी नजर आती है। इसके अलावा हर समय छतरी के इर्द गिर्द ऑटो और निजी वाहनों का जमावड़ा लगा रहता है। इस ऐतिहासिक धरोहर की हालत देखरेख के अभाव में जर्जर होती जा रही है। कुछ वर्ष पूर्व इसके मेंटेनेंस का कार्य किया गया था। इसके लिए गुजरात से कारीगरों को बुलाया गया था, लेकिन उसके बाद विभाग शायद इसे भूल गया। छतरी के भीतर पपड़ियां निकल रही है। नागरिकों ने मांग की है कि पहले इस छतरी को शराबियों व असामाजिक तत्वों से मुक्त कराया जाए और सुधार कार्य किए जाए। सिटी में लाखों रुपए खर्च कर लोगों के सुकून, शांति व मनोरंजन के लिए बनाए गए गार्डन रखरखाव के अभाव में उजड़ने लगे हैं। सिटी में हर एरिया में एक न एक उद्यान मिल जाएगा। कुछ उद्यान मनपा और एन I T के अधिकार के तहत आते हैं, वहीं कुछ उद्यानों को निजी ठेकेदार को दिया गया है। इन उद्यानों में सुबह और शाम के वक्त लोग सैर के लिए आते हैं। वहीं बच्चों का भी मनोरंजन होता है। लेकिन जरीपटका के दयानंद पार्क को देखकर लगता है कि वर्षों से देखरेख और दुरुस्ती नहीं की गई है। वॉकिंग ट्रैक कई जगह टूट चुकी है, झूले खराब हो गए हैं और घसरन पट्टी में बड़े बड़े छेद हो गए हैं। उत्तर नागपुर के दयानंद पार्क में शाम के वक्त अंधेरा रहता है। उद्यानों की हालत को देखकर प्रशासन द्वारा गंभीरता नहीं बरतने का नतीजा है कि स्थिति बिगड़ रही है। दयानंद पार्क में चारों ओर हरियाली है। उद्यान में लोग वॉकिंग के लिए भी आते हैं, लेकिन इन दिनों वॉकिंग ट्रैक की हालत खराब हो गई है। कई जगह टाइल्स निकल गई है, इसी वजह से नागरिकों को परेशानी होती है। पेड़ों की टहनियाँ टूटकर गिरती है, लेकिन इन्हें समय पर ठिकाने नहीं लगाया जाता।
इस वजह से गंदगी फैल रही है। बच्चों के खेलने के लिए घसरण पट्टी लगाई गई है, लेकिन दुरुस्ती नहीं किए जाने से इनमें छेद हो गए हैं। इनका उपयोग बच्चे न करें, इसके लिए चैन से बांध दिया गया है। वहीं अन्य सामग्री की भी दुर्दशा हो गई है। यही वजह है कि अब बच्चे भी खेलने के लिए नहीं आते। कोविड काल में उद्यान कई महीने तक बंद रहा, इसके बाद भी खेल सामग्रियों की दुरुस्ती नहीं की गई। शाम के वक्त परिसर में अंधेरा छाया रहता है। इसका लाभ असामाजिक तत्व उठाते हैं। वहीं कपल्स के लिए उद्यान बेहतरीन जगह बन गई है। कपल्स की वजह से परिसर के नागरिक उद्यान में आने से परहेज करते हैं। परिसर के नागरिकों का कहना है कि प्रशासन द्वारा ध्यान दिए नहीं जाने का नतीजा है कि उद्यान के हालात बिगड़ गई है। उद्यान की वजह से परिसर की सुंदरता बढ़ती है, लेकिन यहाँ स्थिति विपरीत बनी हुई है। उद्यान के सामने की पार्किंग की भी समस्या बनी हुई है।
वक्त हो चला है एक ब्रेक का, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree or diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, three sixty-five Gandhinagar, L A D College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Break के बाद आपका स्वागत है।
जिस तेज़ी से सिटी की आबादी बढ़ रही है, उसी तेज़ी से वाहनों की संख्या में भी इजाफा हो रहा है। ये सिलसिला सतत रूप से जारी रहेगा, लेकिन ट्रैफिक व्यवस्था में सुधार अपेक्षा के अनुरूप नहीं हो रही है। सेंट्रल एवेन्यू पर मेट्रो के पुल बन गए हैं, इस वजह से सड़क की चौड़ाई कम हो गई। वहीं दूसरी ओर सड़क किनारे अतिक्रमण की वजह से वाहन चालकों की परेशानी बढ़ गई है। सुबह और शाम के वक्त वाहनों की लंबी कतार लगी रहती है। आजम शाह चौक से टेलीफोन एक्सचेंज चौक तक अतिक्रमण की वजह से वाहन चालक परेशान हो गए हैं। फुटपाथ पर दुकानों से आने वाले सड़कों पर ही गाड़ियां पार्क करते हैं। इस वजह से अन्य वाहन चालकों की मुश्किलें बढ़ जाती है। सिटी में बहुत कम क्षेत्र होंगे जहां फुटपाथ पर अतिक्रमणकारियों का कब्जा नहीं होगा। प्रशासन द्वारा कार्रवाई तो की जाती है, लेकिन कुछ देर बाद ही हालत जस की तस हो जाती है।
आजम शाह चौक में सुबह से ही भीड़ रहती है। रेलवे स्टेशन करीब में होने के कारण ऑटो वालों की भरमार होती है। टेलीफोन एक्सचेंज चौक की ओर जाने पर किनारे वाले हिस्सों पर वाहन खड़े कर दिए जाते हैं। पहले से ही सड़क संकरी हो गई है, उस पर वाहनों की पार्किंग होने से अन्य वाहन चालकों की मुसीबतें बढ़ जाती है। इन दिनों परिसर के नागरिक वाहनों के शोर शराबे से परेशान हो गए हैं। टेलीफोन एक्सचेंज चौक पर लगा ट्रैफिक सिग्नल भी कभी बंद तो कभी शुरू रहता है। बी एस एन एल कार्यालय के सामने केबल लाइन के लिए गड्ढा खोदा गया है, लेकिन कई दिनों से काम बंद है। इस वजह से अव्यवस्था फैली हुई है। फुटपाथ पर वर्षों से अतिक्रमणकारियों ने कब्जा कर रखा है। रेती ईंट की दुकानें सड़क तक आ गई है। वहीं कपड़े की दुकानें भी लगाई गई हैं। पाइप वालों ने भी फुटपाथ पर अपनी सामग्री रख दी है। डिवाइडर कचरे से भरे पड़े हैं। मेट्रो का काम भी धीमी गति से चल रहा है। जब ऊपर का काम हो गया तो डिवाइडर का सौंदर्यीकरण किया जाना चाहिए था, लेकिन इस और कोई ध्यान नहीं दे रहा है। यही वजह है कि लोगों की परेशानी बढ़ गई है। जो हालत पहले थे वही हालत अभी बन गई है। सिटी में कई बड़े बड़े प्रकल्पों को पूरा किया गया है और अनेक प्रस्तावित भी है, लेकिन यहाँ के उद्यानों के विकास को लेकर जो दावे किए जा रहे थे वह पूरा नहीं हो रहा है। फिर चाहे वह सेमिनरी हिल्स हो या अंबाझरी का सुंदर उद्यान, अंबाझरी की किस्मत तो कई विभागों के बीच झूल ही रही है। नागपुर के जनप्रतिनिधि ने अंबाझरी उद्यान को शेगांव के आनंद सागर के तर्ज पर विकसित करने का सपना दिखाया था। यह महज सपना बनकर ही रह गया। अंबाझरी लेक में कुछ वर्ष पूर्व तरह तरह की बोटिंग सुविधाएं उपलब्ध थी। लेक के किनारों में उद्यान परिसर में बच्चों के खेलने के लिए अनेक गेम्स और झूले आदि थे। तब यहाँ रौनक हुआ करती थी। लोगों का वीकेंड इस उद्यान में बीतता था, लेकिन जब ठेकेदार के ठेके की अवधि समाप्त हुई तो फिर यहाँ सब बंद हो गया। इस उद्यान में एक तरह की वीरानी ही छा गई है और लव बर्ड्स का अड्डा बन गया है। मनपा ने दोबारा यहाँ water park, amusement park, lake view park, boating की व्यवस्था शुरू करने की योजना बनाई थी। उद्यान को शेगांव के आनंद सागर की तरह विकसित करने की घोषणा भी की गई थी। कहा जा रहा था कि शहर का ये सबसे अच्छा पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया जाएगा, लेकिन अब तक लोग इंतजार ही कर रहे हैं। महानगर पालिका के उद्यान विभाग ने छह वर्ष पहले अंबाझरी परिसर के पूरे चौवालीस एकड़ को पर्यटन की दृष्टि से विकसित करने का प्रस्ताव तैयार किया था। उन्नीस एकड़ को एम टी डी सी और पच्चीस एकड़ को महानगर पालिका विकसित करने वाली थी। विकसित करने के बाद यहां से होने वाली आय में से महानगर पालिका व एम टी डी सी का अपना हिस्सा भी तय कर दिया गया था, लेकिन एम टी डी सी द्वारा रुचि नहीं ली गई और बाद में ये तय हुआ कि महानगर पालिका ही इसे विकसित करेगी। अब तक तो यहाँ कुछ होता दिख नहीं रहा है। बच्चों के झूले, फिसल पट्टी पुराने हो गए हैं, कुछ तो टूट फूट गए हैं। यहाँ बच्चों की ट्रा यहाँ बच्चों की टाई ट्रेन चला करती थी, वह भी बंद हो गई है। यहाँ अभी भी पूरे सिटी से लोग अपने परिवार के साथ पहुँचते हैं, लेकिन यहाँ की दशा देखकर दुखी हो जाते हैं। कोरोना काल में तो लगभग पौने दो वर्ष उद्यान भी बंद था। हाँ, इस परिसर में ओवरफ्लो पॉइंट में स्वामी विवेकानंद स्मारक की ओर अच्छी साज सज्जा की गई है। नागरिक की भीड़ भी यहाँ देखी जाती है। नागरिकों का कहना है कि अंबाझरी उद्यान का विकास भी तेजी से किया जाना चाहिए।
तो सुबह के प्राइम टाइम News में अभी इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।